अगर आप लोग Udemy के courses को free में लेना चाहते हो वो भी certificate के साथ तो आप लोग बिल्कुल सही वीडियो देख रहे हो बस इसको end तक देखते रहना जहां पर आपको free में courses और उनके certificate भी बिल्कुल free में देखने के लिए मिल जाएंगे कैसे मिलेंगे वो भी बताऊंगा और यहीं पर आपको सबसे ज़्यादा courses भी मिलते हैं और इसी चैनल पर आपको रोजाना वीडियो मिलती है तो चैनल को subscribe ज़रूर कर लेना क्योंकि अगर आप subscribe भी नहीं करोगे तो वीडियो आपको late मिलेगा जिससे coupon expire हो जाएगा और आप लोग किसी भी course को free में नहीं ले पाओगे तो course इसको free लेने के लिए वीडियो को time पर देखना बहुत ज्यादा ज़रूरी है चैनल को फटा फट सब्सक्राइब कर लो और हम चलते अपने सीधा पहले नमबर के course की तरफ पहला course English grammar का है जो भी लोग tenses और structures यानि active और passive voice सीखना चाते हैं आप लोग इस course में enroll कर सकते हैं मैं रोजाना वीडियो में एक ना एक foreign language का जो course आपको add कर देता हूँ चाहे वो English हो Chinese हो German हो Spanish हो या और भी धेर सारी languages होती है foreign languages उनके course आपको वीडियो मिल जाते हैं तो अगर आप लोग foreign language के courses भी सीखना चाते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके regular basis पर वीडियो देखना शुरू कर दो अब बात कर लेते कि आपको किसी भी course में फ्री में enroll कैसे करना है courses को free लेने के लिए आप लोगों को उपर एक number दिख जाएगा और उसके according ही आप लोगों course free मिलेंगे सबसे पहले वीडियो एंड तक देखना जिससे आपको पता चलता रहेगा कौन से number पर कौन सा course है और अगर आप सारे के सारे courses में enroll करने का सोच रहो यहाँ पर एक बात बता देना चाता हूँ इससे आपका Udemy account बैन हो सकता है तो यह गलती मत करना अल्रेडी बहुत सारे लोगों का account बैन हो चुका है तो आप लोग वीडियो देखते रहो जिससे आपको पता चलता रहेगा कौन से number पर कौन सा course है और फिर उसके according आप लोग वीडियो के description में जाओ और description में आपको उसी same number के सामने एक link मिलेगा बिटली का blue color में उस link पर जैसी आप लोग क्लिक करोगे आप लोग भी कुछ ऐसे ही दिखने वाले pages तक पहुंच जाओगे और यह course आपको directly free में देखने के लिए मिल जाएंगे coupon तक आपको apply करने की जरूरत नहीं पड़ेगी बस आपको वीडियो time पर देखने है अगर वीडियो लेट देखोगे तो price definitely आ जाएगा coupon क्योंकि expire हो जाता है अगर आप ज्यादा लेट वीडियो देखते हो तो वीडियो उसी दिन देख लिया करो जिस दिन ये वीडियो चैनल पर अप्लोड की जा रही है और इसमें आपकी help करेगा चैनल का subscribe बटन और जब आप यहाँ तक आ जाओगे course feed दिख जाएगा enroll का button मिलेगा इसमें क्लिक कर देना इसके बाद आप लोगों को login sign up करना है जो कि आप बड़े अराम से कर सकते हो Google, Facebook या Apple की help से भी तो यह कुछ ऐसा dashboard आ जाएगा जब आप course में enroll हो जाओगे राइट हैंड साइड में आपको course content मिलेगा basically देखा जाए तो सारा का सारा course वीडियो lectures की form में रहता है तो अगर आप लोग course को करना चाहते हो mobile phone पे तो वो भी कर सकते हो ऐसा ज़रूरी नहीं कि course करने के लिए आपके पास laptop या computer होगा जब भी आप course कर पहोगे आप mobile phone पे भी बड़े अराम सो course कर सकते हो और यह सारे ऐसे courses है जिनमें कोई भी enroll कर सकते है सचाहे वो school student हो college student हो housewife हो, job करते हो आप कुछ भी नहीं भी करते हो खाली बैठे रहते हो तो भी आप इन course इसको free में कर सकते हो और इसमें आपको certificate भी मिलता है certificate लेने के लिए पहले course complete कर लेना और course को समझनों को doubt आजा है सक्षन पर पूछ भी सकते हो overview section पर आपका certificate लेने के लिए यह रहा आपका certificate का section जहां पर आप लोग एक बटन देख पा रहे है यह रहा Udemy certificate नाम से जो की lock है स्टार्टिंग में हर course का यह बटन लॉक रहता है पर जैसी course complete करो गए यह बटन आपका unlock हो जागा तुरंती और इस पर क्लिक करके आप लोग कुछ ऐसा ही दिखने वाला same to same certificate generate कर सकती हूँ तो इस तरीके से आपको यहाँ पर certificate में मिल जाएगा और यह certificate बहुत सदा काम करते हैं क्योंकि Udemy एक global website है जाकर certificate हर जगा valid रहते हैं आप लोग इने LinkedIn पर डाल सकते हो ताकि आपको इंटरेंशित और jobs बड़े राम से मिल जाए तो यह ती सारा process course में enroll करने का अगर आपको इसके बीच में कहीं पर कोई doubt आ जाए तो comment करके पूछ सकते हो और अगर आप लोग कोई दूसरा course है वो भी आप लोग बता देना आपकी सभी comments को मैं पढ़ता हूँ और 24 घंटे के अंदर अंदर ये उनका reply कर देता हूँ और अगर फिर भी आप मुझे बात करना चाते हो तो WhatsApp, Facebook, Telegram, Instagram पे मुझे message कर सकते हो सभी course इसके links आपको वीडियो के description में देखने के लिए मिल जाएंगे और इन social media के link भी आपको वहीं उपर देखने के लिए मिल जाएंगे description में तो वहाँ पर जाके मुझे join कर सकते हो और वीडियो का अभी तक like नहीं के तो like कर दो और भी जादा course उसको रोजाना पाने के लिए चैनल को subscribe करना मत भूल जाना अब जैसे हमारा दूसरा course पब्लिक relations के उपर है जो कि आपके marketing को grow करने में help करता है किसी भी course की detail जान नहीं हो नीचे scroll करके देख से तो क्या पढ़ाया जाएगा course कितनी देर का है हर course में आपको यहां से full lifetime access दिया जाएगा यानि अगर आप एक बार course में enroll करते हैं तो आप उस course को कभी भी खतम कर सकते हैं और साथ इसाथ आपको मिलेगा एक certificate भी और course के बाग के details से requirement course content यह चीज़े आप नीचे scroll करके देख सकते हो तो हर course का link का आपको description मिलेगा same to same process एंडूल करनेगा बस सारे के सारे course में एंडूल मत करने लग जाना वरना Udemy account बैन हो जाएगा तीसरा course real estate marketing का रहेगा facebook ads वगरा चला के आप लोग इस चीज़ को कर सकते हो और एक और important बात guys अगर आप लोग वीडियो लेट देखते हो और काफी बार coupon expire हो जाता है तो course यहां भी free नहीं रहता और अगर free ना रहे और फिर भी आप किसी course को free में लेना चाओ तो एक चीज़ है आप लोग course का पूरा नाम यहां से copy कर सकते हो copy हो जाता बड़े राम से copy करेंगे comment में डाल देना साथ में लिख देना I miss तो उससे मुझे पता थल जाएगा आपसे course मिस हो गया है और जैसे course next time आएगा मैं आपको अपनी comment के थूँ search करके notify कर दूँगा और काफी बार मैं भूल भी जाता हूँ काफी बार बहुत सारे लोग अलग-अलग course के लिए request करते हैं तो ध्यान नहीं रहता किसने कौन से course के लिए बोल रखा है तो आप लोग अगर खुद चैनल को subscribe करके रखेंगे एक दो हफते तक regular basis पर वीडियो देखेंगे तो definitely course जब भी repeat हो का वीडियो में मिल जाएगा और आप लोग वहीं से course में अन्रोल कर पाऊए बस आपको regular basis पर टाइम पर वीडियो देखना है जिससे आपको मदद मिलेगी courses को regular basis पर free में लेने के लिए fourth number पे hiring का course है यानि अगर आप लोग HR हैं तो उस जगह ये course आपको help कर सकता है और ये सारे ऐसे courses है जो कि पहले भी काफी बार free में आ चुके अब ये दोबार दो free हो रखे है तो मैंने वापस से add कर दिये है हमारे नए viewers या जिनसे लास्ट टाइम रहे नहोंगे वो लोगों को बार दोबार सो opportunity है कि वो लोग इस course में enroll कर सके फिफ्थ नमबर का time management का course है आप लोग इसको try कर सकते हो बाखे little suggest scroll कर सकते हो और यार प्लीज वीडियो को share कर जा करो अपने whatsapp पे चाहिए जो story लगा लो इस वीडियो का अपने instagram पे आप लोग story लगा सकते हो तक कि आपके जो बाकि friends है वो भी आपकी तरह free में course और certificate ले सके और उनकी थोरी internship और jobs अगरा हमें help हो जाए शिक्स नमबर पे आप गूगल स्लाइट का course है गूगल स्लाइट से अगर आप नहीं जानते हो तो बिलकुल basics आपको यहाँ पर सिखाए जाने वाले है नेक्स्ट कोर्स code का आपको देखने के लिए मिल जाएगा जिसकी help से आपको web development में मदद मिल जाएगी जो भी लोग web developers हैं आप लोग इस course को try कर सकते हो next course ansible का मिल जाएगा ansible जो की आपको यहाँ पर automation में help करता है वो चीज़ आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगी next course Microsoft Excel का complete course रहेगा साड़े 14 घंटे का course है जिदे बेसिक से advance सारी जिदे आपको सिखाई जाएगी next course power engineering का course है तो मेरे पात बहुत time से request चारती है हमें engineering के ओपर भी course चीए तो अब यह course आच चुके हैं आप लोग इन में enroll कर सकते हैं और बाखी course देबाट जल्दी से जल्दी लाने के कोशिश करूंगा ही 12th course python and flask framework का रहने का मिल जाएगा next course CSS का मिलेगा जो की आपको help करता है web development में आपकी website उसको अच्छा दिखाने में presentation करने में ये आपका tool बहुत जगा help करता है तो आप लोग इसको भी सीख सकते हो next course financial accounting का आपको देखने के लिए मिल जाएगा तो जो भी लोग सीखना चाते है इस course में आकर enroll कर सकते हैं course बिल्कुल फ्री है एक भी पैसा नहीं देना ना इको credit card debit card किसी भी तरह की payment detail तक की यहाँ पर ज़रूरत नहीं पड़ेगी 15th नंबर पे communication skills के उपर course मिलेगा जो कि आपको career development में भी help करने वाला है 16th नंबर पे C++ और PHP जो भी लोग सीखना चाते है complete course है मेरे पास request वे थी last day कि हमें C++ का Udemy की तरफ सो course चीए तो आप लोग अभी इस course में enroll कर सकते हैं अगले course की तरफ चलते हैं 17th नंबर पे CISSP यानि Certified Information System Security Professionals का practice test रहेगा अब एक बात ध्यान देने वाली यहां पर यह है जो भी practice test रहते हैं उनके अंदर आपको certificate नहीं मिलता तो अगर आप लोग सिर्फ certificates के लिए courses में enroll कर रहे हैं तो practice test को छोड़ सकते हैं आप सबसे बड़ी चीज आपको कैसे पता चलेगा कौनसे course में certificate और कौनसा practice test तो इसकी एक बहुत अच्छी trick है ट्रिक यह है कि यहां पर आप लोग आके देख सकते हो this course includes bold में लिखा हुआ अरता बड़े अराम से पैचान में आ जाएगा इसके next line में अगर यहां पर practice test लिखा हुआ है समझ जाना यहां पर आपको certificate नहीं मिलेगा सिर्फ यह practice test लिख सकते हैं यहां पर certificate वाली चीज मेंशन भी नहीं है तो इस तीर की सा आप लोग पता लगा सकते हो और यह trick आपको पसंद आई है तो वीडियो को like करना मत भूल जाना 18th नमबर पर Comptia Network Plus का practice test लिख अगें questions और answers का set मिल जाएगा 19th नमबर पर यहां पर आप exports का business स्टार्ट करना चाते हो इंडिया में तो उसके उपर क्या policy से क्या steps आपको लेने वो सारी चीज़ आपको मिल जाएगे 20th नमबर पर Google Cloud Associate Cloud Engineer का practice test मिल जाएगा 21th नमबर पर Cisco Certified Cyber Apps Associates का practice test मिल जाएगा Next course massage के ओपर देखने के लिए मिल जाएगा अगर आप Swedish body massage सीखिना चाते हैं तो आप लोग इस course को enroll कर सकते हैं Next course Microsoft की तरफ से जो भी exams होते हैं उसके एक जुनर exam होता Microsoft Dynamic 365 तो उसका आहां पर practice test मिल जाएगा आप लोगों के लिए 25 नमर पर Amazon Affiliate Marketing का course है Next course Facebook Marketing का आपको मिल जाएगा 27th नमर पर Freelancing अगर आप करना चाते हो तो उसके अपर course है Next course TikTok Marketing का है फिलाल तो इंडिया में TikTok बैन है और जिन भी country में open है अगर आपकी country में open है तो कमेंट में जाकर करके अपनी country का नाम ज़रूर लिख देना 29th नमर पर Product Design का course है जो कि एक टूल है उसकी help से complete सीख सकतो 17 घंटे का course है तो आप लोग यहां पर आरकर सीख सकते हो तो जो भी लोग सिविल इंजिनेरिंग के mechanical इंजिनेरिंग के स्टुरेंट्स हैं और आर्किटेक्टेक्चर के स्टुरेंट्स हैं उनके लिए course बहुत ज्यादा helpful रहने वाला है थर्टीत नमबर पे अगर आप लोग पावर पॉइंट के थूरू इंफो ग्राफिक्स क्रेट करना चाहते हो तो वो यहां पर सीख सकते हो नेक्स्ट कोर्स ब्रेन ट्रेनिंग कर आएगा आपके सबकॉंशियस माइंड को कैसे कंट्रोल करना है उसके ओपर कोर्स है बाके चीज़ा आप लोग नीचे पढ़ सकते हो और ज्यादा इंफोर्मेशन के लिए course को एंडूल करके course खतम कर सकते हूँ 32 नमबर पे AWS की तरफ सा सर्टिफिकेशन मिल जाएगा आप लोगों के लिए नेक्स्ट कोर्स 33 नमबर पे है जिसमें आपको यूटूब मार्केटिंग का course है बेसिकली यूटूब का थमनेल आपको बनाना सिखाये जाएगा क्योंकि जितना अच्छा आपका थमनेल लगा उतने ही जादा व्यूज आपकी वीडियो पे आने वाले हैं इसका मतलब उतना जादा रिवेन यह उतने जादा सब्सक्राइब आपस के बढ़ने वाले है थर्टी फोर्थ कोर्स आपको यहाप इंटर्वी के ओपर देखने के लिए मिलेगा अगर आप इंटर्व्यूज क ग्लोबल एकनोमिक्स का देखने के लिए मिलेगा अनि एथिकल कैपिटलिजिम के ओपर कोर्स है थर्टी एट नमबर का यहाप आपको वेबसाइट पे कैसे आपको ट्राफिक बढ़ाना है उसके ओपर कोर्स है डिजिटल मार्केटिंग में एक कोर्स आपको हैल्प कर सकता है थर्टी नाइन्थ कोर्स ड्रॉप शिपिंग का मिल जाएगा नेक्स्ट कोर्स फ्यूचर ट्रेडिंग सीखना चाते हो तो यहाप आप लोग सीख सकते हो बड़े अराम से नेक्स्ट कोर्स यहाप टीशेट बिजनस सीखना चाते हो टीशेट प्रिंटिंग का तो यहाप पर सीख सकते हो नेक्स्ट कोर्स एफिलेट मार्क्रिटिंग एफिलेट नेटवर्किंग वो चीज आप यहां पर सीख सकते हो और अंत्रप्रनौर्शिप आइडिया सीख न चाहते हो जिससे आपको नहीं नाइडिया आएगे और आप लोग खुद कावी स्टाटप क्रियेट कर सकते हो नेक्स्ट कोर्स डिजिटल प्रोड़क्ट अगर आप सेल करना चाते हो तो उसको कर सकते हो 45 इंस्टैंट अफ्लेयट मार्केटिंग सीखना चाते हो और यह सारे लेटेस्ट कोर्स अ देख सेँगे सबसे बड़ी क्रिप्टो करणसी है उसके बारे में सीख सकते हूं नेक्स्ट की तरफ चलते हैं जो की 50 नमबर में मिलेगा सैस सर्टिफाइड असोसेट सैस प्रोग्रामिंग का यहाँ पर आपको प्रेक्टिस चस्ट मिल जाएगा यहाँ पर नेक्स्ट आपको एनन यहीं न इस्ट्रेटिफित क्या है और कहां यूज़ होता है बता देना चाहता हूं ये आपकी वेबसेट में उसक्टे स्टेम है वहाँ पर कैसे इस्ट्रॉल होंगी वहाँ बताया जाएगा next course multi-threading का मिलेगा जो कि software engineering के अंदर एक topic रहता Java programming के अंदर तो आप लग उसको सीख सकते हो next design button बनाना सीखना चाते हो programming के अंदर तो वो सीख सकते हो next course selenium and C sharp का आपको course मिलेगा जो कि software testing में help करता है कि आपका Java में भी आता है तो उसका course पर आपको मिल जाएगा आगे देखते हैं वीडियो में 59th course यहाँ पर आपको अगर आपको अच्छे HR बना चाते हो तो उसके उपर course है next course functional programming का मिल जाएगा Java के help से वो सीख सकते हो आप लोग आपर next course आपको देखने के लिए मिलेगा 61 नमर पर ASP.NET का framework रहता है बेसिकली यह जहाँ पर आप लोग website डिजाइन कर सकते हो next course APCICSCP का आपको practice test मिल जाएगा 63 नमर पर अगर आप class 12 की physics का practice test देना चाते हो तो वो यहाँ पर दे सकते हो next वाइरो लोजी के उपर आपको course देखने के लिए मिल जाएगा microbiology के अंदर आ जाता है practice test next 12 की chemistry के उपर आपको practice test मिल जाएगा physics का अल्रेडी दे चुका हूँ 66 नमर पर class 11 की chemistry का practice test मिल जाएगा next course की तरफ चलते हैं 67 नमर पर PGMP यहाँ पर practice test आपको देखने के लिए मिल जाएगा यहाँ पर next PMISP का practice test है next आपको Australian citizenship test के उपर आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा practice test next course oil and gas industry के उपर आपको practice test मिल जाएगा अगर आप college admissions के लिए practice test देना चाहते हो तो यहाँ पर दे सकते हो next driving test का practice test मिल जाएगा next 73 नमर पर आपको जो course रहने वाला है Microsoft Azure Architect Technologies का practice test है 74th course Adobe Dreamweaver का है तो जो भी लोग web designing सीखने हैं उस जगे टूल अप का काम आता है Google Chrome के अगर basic सीखना चाहते हो तो वह यहाँ पर सीख सकते हो basically बहुत सारी काम की extensions और सारी settings वगारा कैसे operate करनी है वो जीज़ आपको बताई जाएगी next course यहाँ पर IQ test के उपर आपको practice test देखने के लिए मिल जाएगे next nursing practice test है next career development के उपर आपको course देखने के लिए मिल जाएगा एक next course set के उपर आपको यहाँ पर aptitude के उपर जो practice test है वो यहाँ पर आप आप लोग ट्राई कर सकते हो 80 नमर पर नर्सिंग के उपर आगर आपको practice test मिल जाएगा 81 नमर पर यह भी nursing के उपर आपको practice test मिल जाएगा तो अगर आपको फ्रेंस अगर नर्सिंग में तो उनको वीडियो शेयर कर दे रहा next course mysql के उपर practice test मिल जाएगा food safety is related अगर आप टेस्ट लेना चाते हो तो उसको यहाँ पर दे सकते हो 84th course personal trainer business के इंदर उसके उपर आपको course मिल जाएगा next 85 नमर पर linux जो कि आपका operating system है उसका course मिलेगा हिंदी में उसको सीख सकते हो certificate भी मिलेगा यहाँ पर next course यहाँ पर आपको lean six sigma yellow belt के उपर practice test मिल जाएगा next GMAT के उपर अगर आप practice test देना चाते हो तो यहाँ पर दे सकते हो 88 नमर पर test taking जहाँ पर basically आपको arm service vocational aptitude का practice test मिल जाएगा next driving test का है 90 नमर पर UI certified advanced RPA developer का practice test मिल जाएगा 91 नमर पर ACT maths के उपर practice test मिलेगा और जो आज का हमारा course है यह भी practice test है Canadian citizenship test के नाम पर तो आप लोग उसको try कर सकते हो तो अगर आपको आपको आज का वीडियो पसंद आया तो वीडियो को like जरूर करना तो like करना तो बनता ही बनता है और को दूसरा course ही तो comment कर देना आपकी सारी comment कर reply 24 गंटे गंदर इस bell icon मिल जातो उसको जरूर चेक करते रहना और अगर मुसे बात करना चाहते हो तो WhatsApp, Facebook, Telegram, Instagram, Twitter वेगारा पर message कर सकते हो सभी के message मैं generally देख लेता हो तो वहाँ पर भी message कर सकत तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली और मैं मिल रहो नेक्स वीडियो में लेकिन जानने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं करोगे वीडियो लेट मिलेगा और इसके पूपन एक्सक्राइब हो जाएंगे तो मेरे को मत बोलना कियार course में Android क्यो नहीं हो रहा है तो कि आप लोग वीडियो टाइम पर नहीं देख रहो तो सबसे पहले वीडियो टाइम पर देखो तो आप लोगों को सारे courses यहां से free में देखने के लिए मिल जाएंगे सब्सक्राइब कर लो हम मिल रहे अखली वीडियो में तब तक के लिए सभी लोगों को टाटा बाई बाई एंड टेक केर